नमस्कार दोस्तों पदबस्वागत आपका हमारे चनल में दोस्तों आज की वीडियो में आपको आपके आधार कार्ट और आपकी गुप्त सूचनाओ के बारे में एक अच्छी जानकरी देने वाला हूँ दोस्तो आपने पिछले कुछ दिनों में सुना होगा इसके बारें बहुत शोर भी मचा था कि आपको आपके आधार नंबर को हर एक जरूरी जगों पर लिंक करना है यानि कि जोड़ना है चाहे वो आपके बैंक अकाउंट हो चाहे वो आपके मोबाइल नंबर हो चाहे वो इसकूल हो चाहे वो पैंकाड हो बहुत सी ऐसी ज़रूरी जगों पर वो लिंक करने के अनिवार ये कर दिया गया था दोस्तो हमें अपनी जो परसनल चीजे थी उन्हें छुपा कर रखने का अधिकार होता है और इसी को मद्य नजर रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ओफ इंडिया ने सुप्रीम कोर्ट ने अब ये ओर्डर दे दिया है कि हमें कुछ जगों पर अपने आधार को लिंक करने की जुरूत नहीं है उनमें से सबसे पहले नंबर पे इसकूल है दोस्तों हमें अपने बच्चों के एडमिशन के लिए स्कूल वाले आधार नंबर मांगते थे आधार कार्ड मांगते थे बच्चों का और बच्चों के जो आधार कार्ड बनाने में काफी दिक्कते होती थी और इस condition में बच्चों का admission करने से भी मना कर दिया जाता था तो इसलिए Supreme Court ने आप school के अंदर आधार card या आधार number को देना अनिवार जो था उसको खतम कर दिया गया उसको आपको नहीं करना पड़ेगा link अगर आपके पास आधार number नहीं है तो भी आपके school में बच्चों का admission हो जाएगा दूसरी जो बड़ी बात है जो बड़ी ख़बर है वो है bank account के साथ आपके आधार number को link करना दोस्तो सभी लोग इस बारे में सोसते थे और attention में थे क्योंकि आधार number को bank के साथ भी link किया जा रहा था और phone number के साथ भी उसको link करना तो सभी सोसते थे कि भी हमारी personal जो चीजे है या personal जो हमारा data है वो चोरी ना हो जाए और यही चीज Supreme Court ने भी notice में की और उन्हें भी ये लगा Supreme Court को भी ये लगा यानि कि अब आपको अपने bank account के साथ भी अपने आधार number को link नहीं करना पड़ेगा तीसरी जो एक महत्वकूर्ण खबर है वो है आपके mobile number के साथ आधार को link करना दोस्तों आपको अपने आधार को mobile number से link करने के बाले बारे में भी बोला गया था और ना करवाने पर आपके mobile service को बंद करने के लिए भी बताया गया था लेकिन Supreme Court ने हाल की order में अब ये clear कर दिया है कि आपको अपने आधार number को mobile number के साथ link करना भी जरूरी नहीं है अगर आपने जो जरूरी सेवा हैं इनके अंदर आपको आधार number को link करने की कोई भी जरूरी नहीं है तो दोस्तों ये जानकर ये आपको कैसी लगी प्लीज हमें comment करके जरूर बताईए और अगर आपको ये जानकर अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को like भी कीजिए अपने दोस्तों अपने परिवार के साथ share भी कीजिए